बॉलिवुड इंडस्ट्री में अपने चुल्बुले स्वभा और अपने पती अजय देवगन के साथ बहुत खूबसूरत रिष्टा शेयर करने वाली अभिनेतरी काजोल खुद एक खांदानी फिल्मी परिवार से बिलॉंग करती है। वो भी इतने गुपचुप तरीके से जिसकी खबर मीडिया तक को नहीं हुई थी। अगर आप भी इस सवाल का जवाब बड़ी बेसबरी से जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इस दमदार जोडी के लिए एक लाइक जरूर कर दें। लिकिन सवाल ये उठता है कि आखिरकार अभिनेतरी काजोल जो फिल्मी बैग्राउंड से बिलॉंग करती है और इनका पूरा खांदान हिंदी सिनेमा जगत से जुड़ा हुआ है। और क्यों फ्लॉप अभिनेता अजे देवगन के साथ शादी की थी वो भी बड़े बड़े अभिनेताओं को छोड़ कर। दरसल बात उस दौर की है जब काजोल का अपने बॉइफरेंड के साथ ब्रेक अप हो गया था जहां पर इन्हें किसी ऐसे इंसान की तलाश थी जो इन्हें सम्हालता और जो इनकी केर बहुत जादा अच्छे से करता तभी हलचल मूवी के दौरान इनकी मुलकात अभिनेता अजे देवगन से हुई थी जो इनके को अक्टर थे और शूटिंग के दौरान अजे ने इनका बहुत जादा अच्छी तरीके से ख्यार रखा था जहां पर वो पैक अप होने के बाद काजोल को घुमाते थे लंच कराते थे डिनर कराते थे और इन सब से इंप्रेस होकर अ तुरंत अजे के साथ साथ फेरे लेने को तयार हो गई थी हलकी इन्होंने अपनी शादी इतनी सीक्रेटली तोर पर की थी कि मीडिया और इनके परिवार वालों को भी खबर नहीं लगी कि दोनों शादी करने वाले हैं और इन्होंने साल 1999 में पूरी दुनिया की नजरों से बचकर अजे के साथ मराठी रीती रिवाजों के अनुसार एक दूसरे को अपनाया और आज ये अपने पूरे परिवार के साथ बहुत खुशाल जिन्दगी जी रहे हैं ऐसे में आपको समझ में आही गया होगा कि अभिनेत्री काजोल ने अपने दौर के फ्लॉप अक्टर अजे देवगन से सिर्फ प्यार और प्यार देख कर ही शादी की थी तो दोस्तों आपको अभिनेत्री काजोल का अजे देवगन को यू चुनना कैसा लगा है आप अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम वीडियोस को देखने के लिए आप ह उमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें